हेलो फ्रेंड्स, अभी तक javascript tutorial में हम वेरिएबल्स, प्रोग्रामिंग कंस्ट्रक्ट्स जिसमें कि हमने लूप्स, कंडीशनल्स किया और फॉर्म हैंडलिंग के ऊपर हम वर्क कर चुके हैं। तो अब जब हम प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट सीखते हैं तो हमें बहुत बार कोड में प्रॉब्लम आने की वजह से debugging भी करनी पड़ती है, जिसे हम कोड में एरर निकालना बोलते हैं। तो आज के इस एपिसोड में हम javascript की debugging करना सीखेंगे क्रोम डेवलपर टूल्स यूज़ करके। आइए चलते हैं और क्रोम डेवलपर टूल्स को यूज़ करना सीखते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम गूगल क्रोम ओपन करेंगे और सर्च बॉक्स में क्रोम डेवलपर टूल्स टाइप करके जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो पहला ऑप्शन ही जो पहले स्क्रीन पे आएगा क्रोम डेव टूल्स, उस ऑप्शन को जब हम सेलेक्ट करेंगे तो क्रोम डेव टूल्स की डॉक्यूमेंटेशन ओपन हो जाएगी। और हम यहाँ पे देख रहे हैं कि overview, open Chrome dev tools, C S S करके इस तरह से डिफरेंट ऑप्शंस हैं जो हम क्रोम डेवलपर टूल्स के यूजेज के बारे में हमें बताते हैं। तो इस एपिसोड में हम javascript को टारगेट कर रहे हैं, तो हम क्रोम डेव टूल्स का javascript debugging के कॉन्सेप्ट पे चलेंगे जो स्क्रॉल करके हमें नीचे मिलेगा। तो जब हम javascript के यहाँ पे सेक्शन पे पहुंचेंगे, वहाँ पे पहला ऑप्शन है डिबग javascript. यहाँ क्लिक करने पे एक यहाँ पे एक tutorial ओपन होगा जिसका वीडियो फॉर्मेट भी है और नीचे स्टेप बाय स्टेप हमारा यूज़ करने का कॉन्सेप्ट है कि कैसे हम javascript debugging कर सकते हैं क्रोम डेव टूल्स के थ्रू। तो यहाँ पे आप देखिए स्टेप वन है रिप्रोड्यूस the bug. तो हम एक छोटा सा डेमो प्रोग्राम देखने जा रहे हैं जिसमें कि एक बग है और वो बग क्या है वो मैं आपको डेमो प्रोग्राम ओपन करके दिखाता हूँ। तो जब आप यहाँ पे अपने ब्राउज़र में ये वाला पेज खोल लेंगे और ओपन डेमो पे क्लिक करेंगे तो आपका जो वेब पेज ओपन होगा यहाँ पे उसमें आपके दो टेक्स्ट बॉक्सेस हैं, नंबर वन, नंबर टू, और नीचे आपके add number one and number two आपको यहाँ पे रिजल्ट डिस्प्ले करेगा यहाँ पे। तो इसे यूज़ करने के लिए, क्रोम डेव टूल्स को यूज़ करने के लिए सबसे पहले मैंने आपको ये पिछले किसी एपिसोड में भी बता रखा है, फिर से मैं रिपीट करता हूँ कि हम एफ ट्वेल्व करके इसका शॉर्टकट है या control shift I Windows P C पे, जिसे यूज़ करके हम डेव टूल्स का यहाँ पे कंसोल ओपन कर सकते हैं। और एक और ऑप्शन है, अगर आप ग्राफिकल इंटरफेस से ज़्यादा फेमिलियर हैं तो आप ये मेन्यू ओपन कीजिए, यहाँ पे मोर टूल्स में आप डेवलपर टूल्स पे क्लिक करेंगे तो भी आपका सेम डेव टूल्स का यहाँ पे पैनल ओपन हो जाएगा। तो डेव टूल्स के पैनल में को हम ओपन करेंगे, क्लिक करेंगे तो अनकोलैप्स हो जाएगा, और उसके बीच में माउस इवेंट्स को ओपन करेंगे, एक्सपैंड करेंगे, उसमें क्लिक इवेंट के लेफ्ट साइड पे चेक बॉक्स पे हम टिक लगा देंगे यहाँ पे। तो माउस की क्लिक इवेंट पे हम ब्रेक करना चाहते हैं अपने कोड को। तो कहने का मतलब जब मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा add number one and number two, तो हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे ऊपर पॉज्ड इन डिबगर करके ऊपर आपका छोटा सा बटन आ गया, एक हाईलाइट हो गया, और साथ में आपका जो कोड विंडो है उसमें अगर आप देखेंगे तो line number fifteen line number fifteen पे आके आपका जो कोड है उसकी जो रन है उसमें पॉज आ गया। तो if input inputs are empty इस फंक्शन पे आके कोड रुक गया। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो लाइन नंबर सिक्सटीन, सेवनटीन और next line number nineteen, line number nineteen update label function को कॉल कर रही है। अपडेट लेबल फंक्शन एक ऐसा फंक्शन है जिसके अंदर हमारा ये जो कोड है रन कर रहा है, जो कि लेबल जो नीचे लेबल है बटन के उसमें कंटेंट डिस्प्ले कर रहा है। तो as a programmer I understand कि अपडेट लेबल फंक्शन में ही कहीं पे कुछ बग है जो स्ट्रिंग कॉन्केटेनेशन क्रिएट कर रहा है। तो इसे वॉच करने के लिए अब जब मैं यहाँ पे इवेंट ट्रैप कर लिया मैंने, तो मैं अपडेट लेबल फंक्शन पे ही स्क्रॉल डाउन कर जाऊंगा और वहां पे कोड लाइंस को स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट रीड करता हूं। तो मैं देखता हूं कि line number twenty nine where add and one equal to get number one, add and two equal to get number two, where sum equal to add and one plus add and two and label dot text content equal to add and one plus plus symbol plus add and two plus equal to symbol sum. So कहने का मतलब यह है कि अगर मैं इस लाइन पे एक ब्रेक पॉइंट लगा देता हूँ, इस लाइन पे आके कोड को अपने स्टॉप कर देता हूँ, टेम्परली पॉज कर देता हूँ, और यहाँ पे मैं अपने वेरिएबल्स की वैल्यू को वॉच करता हूँ, तो मैं ये ब्रेक पॉइंट लगा के ये डिबग कर पाऊंगा कि मेरे कोड में किस लाइन में एरर जनरेट हो रहा है, कि नंबर्स जो है वो स्ट्रिंग्स की तरह ट्रीट हो रहे हैं ना, तो वो मुझे एरर ट्रैप करना है। तो मैं क्या करता हूँ, जहां पे थर्टी टू लिखा है वहां पे मैं माउस से क्लिक कर देता हूँ। तो हम देखेंगे कि यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे ब्लू कलर का मार्कर लग गया। इसका मीनिंग कि जब मैं कोड को रन करूंगा तो कोड यहाँ पे आके ब्रेक करेगा। तो मैं टॉप पे अपने ब्राउजर में पॉज्ड इन डिबगर के प्ले बटन पे क्लिक कर सकता हूँ, या मैं डिबग वाली पेन में भी प्ले बटन पे क्लिक कर सकता हूँ, जहां भी मुझे सूटेबल लगता है वहां पे मैं क्लिक करके कोड को फिर से रन कर देता हूँ। तो क्लिक करते हैं यहाँ पे और देखते हैं। सो ये कोड मेरा यहाँ पे आके स्टॉप मोड में आ गया। आप देखिए कि यहाँ पे फिर से पॉज्ड इन ब्राउजर करके लिखा है। अब माउस को जब मैं स्क्रॉल करके यहाँ पे लेके जाऊंगा तो आप कोड विंडो में वॉच कीजिए, add and one equal to five within double quotes, add and two equal to one within double quotes and sum equal to fifty one Addend one equal to five, so on. So अब हम यहाँ पे ये देख रहे हैं कि जो मेरे नंबर्स हैं वो स्ट्रिंग्स की तरह ट्रीट हो रहे हैं, टेक्स्ट की तरह। तो जब टेक्स्ट की प्लस साइन के साथ ज्वाइनिंग होती है तो फाइव प्लस वन आपको फिफ्टी वन आएगा, जो हम नहीं चाहते। तो कहने का मीनिंग ये है कि line number thirty one is the culprit. Line number thirty one में जब हम समेशन कर रहे हैं तो हमारे यहाँ पे पार्स इंट करके फंक्शन यूज करके हमें स्ट्रिंग को न्यूमेरिक में कन्वर्ट करना चाहिए था। एक तो ये टेक्निक होगी, आप सीधे देख पा रहे हैं वेरिएबल की वैल्यू। दूसरे यहाँ पे डिबग पेन के अंदर वॉच वाला जो आप सेक्शन ओपन करेंगे तो वहां भी आपको दिखेगा। तो वॉच वाले सेक्शन में या स्कोप वाले सेक्शन में, स्कोप वाले सेक्शन में आप क्लिक कीजिए, उसको ओपन कीजिए तो आप देखें लोकल स्कोप में आपको दिख रहा है addend one five, addend two one और sum fifty one. So scope के थ्रू भी आप वॉच कर सकते हैं और वॉच वाले जो विंडो में आप यहाँ पे प्लस साइन है उस पर क्लिक कर सकते हैं और प्लस साइन पे आप कुछ भी JavaScript कमांड रन करके उसका आउटपुट देख सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ, JavaScript का एक ऑपरेटर है type of. Type of operator ये बताता है कि जो वेरिएबल है उसकी टाइप क्या है, वो स्ट्रिंग है, न्यूमेरिक है, बुलियन है, क्या है। तो मैं सम वेरिएबल की टाइप ऑफ चेक करना चाहता हूं, मैं एंटर प्रेस करता हूं। तो जब मैं एंटर प्रेस करूंगा टाइप ऑफ सम, तो टाइप ऑफ सम मुझे स्ट्रिंग यहां पे रिजल्ट आ जाएगा। इसका मीनिंग क्या है कि सम जो है न्यूमेरिक नहीं है, स्ट्रिंग है, जबकि मेरे कॉन्सेप्ट के हिसाब से एज ए प्रोग्रामर मुझे सम एक न्यूमेरिक चाहिए था। तो मुझे यहाँ पे करेक्शन करना है। लाइन नंबर थर्टी वन का मैं सोर्स कोड खोलूंगा अपने जो भी कोड एडिटर होगा वहां पे, और उसमें लाइन नंबर थर्टी वन में इनको इंटीजर्स में कन्वर्ट कर दूंगा। तो इंटीजर्स में कन्वर्ट करने के लिए JavaScript में कमांड होती है पार्सेंट। तो मेरी लाइन नंबर थर्टी वन आप कोड विंडो में देखिए कैसा होना चाहिए। So it should be parseInt. पहले तो मैं कोड को रन कर देता हूँ, ब्रेक पॉइंट्स यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, राइट। क्लिक वाला ब्रेक पॉइंट रिमूव कर दिया, लाइन नंबर थर्टी टू का ब्रेक पॉइंट भी मैंने रिमूव कर दिया। या डिबगर में मेरे एक ऑप्शन है सीधे ही यहाँ पे डीएक्टिवेट ब्रेक पॉइंट्स। तो आप देखिए आइकन है, ब्रेक पॉइंट का सिंबल है और साथ में एक स्लैश है, इस डीएक्टिवेट ब्रेक पॉइंट्स। इससे मैं क्लिक करता हूँ तो जो भी ब्रेक पॉइंट्स मैंने कोड में अब तक लगाए होंगे सारे डीएक्टिवेट हो जाएंगे। उसके बाद मैं कोड को रन कर सकता हूँ तो ब्रेक कहीं भी ब्रेक नहीं करेगा। तो इन केस मैं यहाँ पे अपना लाइन नंबर थर्टी वन पे लाइन नंबर थर्टी वन पे पार्सइंट फंक्शन यूज करके दोनों वेरिएबल्स को इंटीजर में कन्वर्ट करता हूं। तो जब समेशन होगी तो उस केस में, अब जब समेशन होगी तो उस केस में क्या होगा, न्यूमेरिक में रहेगा जो आपका सम है, क्योंकि var sum equal to parse int, स्पेलिंग एरर हो गया मेरे से यहाँ पे, पार्स इंट की जगह ए एक्स्ट्रा लग गया तो parse int. So var sum equal to parse int addend one addend two. और आपने ये ध्यान रखना है कि अगर आपको अपने सर्वर पे आपको ये अपडेट करना है कोड, तो आपको अपने कोड एडिटर में अपडेट करके सर्वर पे फिर से अपलोड करना पड़ेगा एफ टी पी के थ्रू। यहाँ सिर्फ टेस्टिंग के लिए आप चेंज करके देख सकते हैं, तो इसका इंपैक्ट सिर्फ आपके ब्राउजर विंडो में होगा। जो मेन फाइल है जो रन कर रही है और जो आपका JavaScript का कोड है, और बाकी कोई अगर आपको सर्वर के थ्रू ये आपकी फाइल एक्सेस करेगा तो उसको वही एरर आता रहेगा। तो आपको अपने ब्राउजर में तो टेस्टिंग के लिए चेंज करके देख सकते हो, एक्चुअल में आपको अपनी बेस सोर्स फाइल को चेंज करके सर्वर पे री अपलोड करना पड़ेगा, तभी आपका बग ये फाइनली रिमूव होगा। तो अभी आपने देखा कि कैसे हम गूगल डेवलपर टूल्स यूज करके JavaScript को डिबग कर सकते हैं। ये बहुत पावरफुल फीचर है और debugging के बिना कोई भी प्रोग्रामर ज़्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोग्रामिंग नहीं कर सकता, क्योंकि debugging करके ही आप bugs निकाल पाओगे और आप अपने कोड को सिंप्लीफाई कर सकते हो, एरर्स निकाल सकते हो और कॉम्प्लेक्स कोड बिल्ड कर सकते हो छोटे छोटे कोड कंपोनेंट्स के ऊपर। तो इस सेशन में मैंने जो आपको बताया वो एक पार्ट है debugging का। अगर आपको पूरा debugging का कॉन्सेप्ट सीखना है तो ये जो मैंने गूगल डेवलपर टूल्स का आपको ये डॉक्यूमेंटेशन वाला पेज दिखाया, इसमें अगर आप वापस जाएंगे तो आप देखेंगे कि सी एस एस का भी आपको डिफरेंट टेक्निक्स हैं, सी एस एस कैसे चेंज करके आप आउटपुट चेक कर सकते हैं, और JavaScript debugging में भी आपके डिफरेंट डिफरेंट अभी एडवांस्ड ऑप्शंस भी हैं जिनको आप स्टडी कर सकते हैं अपने एंड पे, सेल्फ स्टडी कर सकते हैं और debugging यूज करके एक अच्छे प्रोग्रामर आप बनने का कोशिश कर सकते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक बटन पे हिट ज़रूर करें और रेगुलर वीडियो अपडेट्स के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें। तो अगले एपिसोड में मिलते हैं और डिस्कस करते हैं स्ट्रिंग फंक्शंस के बारे में, जिनके थ्रू हम स्ट्रिंग्स को यानी कि टेक्स्ट को मैनिपुलेट करना सीखेंगे।